सुबा खाली पेट गरम पानी में शहद मिलाकर पीने के ये फायदे चोंका देंगे जट से खत्म होते हैं दस रोग नमश्कार दोस्तों कैसे हैं आप से वेल आए खोप कि आप सबी अच्छे होंगे दोस्तों आज हम आपको इस वीडियो के माद्यम से अश्टांक रिद्धम जो कि हमारी आएरवेट की किताब आच से हजारों साल पहले वागबट रिशी जी के तवारा लिखी की थी उसके अनुसार बताने वाले कि गरम पानी में सुबा खाली पेट अगर आप शायद मिलाकर सेवन करते हैं लेकिन कौन से बरतन में आपको पानी का सेवन करना चाहिए अपनी बॉडी की प्रकरती के अनुसार वात पित और कफ के अनुसार दोस्तों आपको तामबे के बरतन में किन-किन लोगों को पानी पीना चाहिए वो भी बताऊंगा किन किन लोगं को तामबे के बरतन में रात को सोते समय पानी नहीं रखना चाहिए वो भी बताऊंगा साथ में शहद कौन सा लेना है और दोस्तों आपको मिट्टी के बरतन में शहद रखने की क्या-क्या फायदे होते हैं वो भी बताऊंगा तो दोस्तों हम वीडियो को ध्यान सेंद तक अवश्य देखें दोस्तों वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी न भूले है ना में कुछ भी लाइक करने के पैसे नहीं मिलते हैं बस हमारा मोटिवेशन अप हो जाता है अगर आप हमारी वीडियो उसको लाइक करते हैं पसंद करते हैं शाथ में चैनल को सुस्क्राइब कर दें और दोस्तों सुस्क्राइब करने के बाद बैल आइकन घंटे को दबाने के बाद मैं आपको All Notification का Option दिखाई देगा उसको दबाना बिल्कुल भी गलती से ना भूलें ताकि जब भी मैं रुजाना डेली बिस्स पर अपने यूट्यूब चैनल पे एक नई वीडियो अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको आपकी मुवाईल में तुरंट मिल जाए चली जानते हैं सबसे पहले की आपको तामबे के बरतन में किन किन लोगों को पानी पीने है और किन को तामबे के बरतन में पानी नहीं रखना चाहिए उसके बाद में दोस्तों आपको शहद कौन सा लेने है और साथ में मिट्टी के बरतन में ही क्यों आपको शहद रखना चाहिए रात को पूरी आवर नाइट आपको मिट्टी के बरतन में हनी रखना है और सुबा उटके दोस्तों आपको गुन-गुने पानी में आपको मिला कर सेवन करना है यही सही तरीका होता है दोस्तों चलिए आईए सबसे पहले जानते हैं कि तामबे के बरतन में किनको पानी रखना है किनको ने रखना है देखिए अगर आपको पित प्रकरती रहती है यानि कि अगर आपकी बौडी का नेचर पित प्रकरती क्या आपको चहरे पे छाले हो जात खासकर तामबे के बरतन में रात बर आपको पानी नहीं रखना चाहिए बाकी सब भी तामबे के बरतन में खासकर सड़ियों के मोसम में तो दोस्तों हर प्रकरती की लोगों को तामबे के बरतन में रात को सोते समय पानी रखना है और एक बात का ख्याल रखें कि तामबे का ज आप देख सकते हैं कितना गाड़ा हनी है दोस्तों, खास कर जो लोग शहर में रहते हैं, जिनको ये गाउं का हनी नहीं मिलता है, जंगली हनी मिलता नहीं, दोस्तों वो किसी अच्छी company के जिस पर ट्रस्ट करते हैं, उसका हनी लेकर आ सकते हैं, और देखिये मिटी के बरतन म उसके बीचे देखिए शहाद जो होता है दोस्तों हमारे blood से मिलता है यानि कि शहाद की जो composition होती है लगबग हमारे blood से मिलती है तो यह काफी अच्छे से किसी भी blood group में बीच में गुल जाता है और आप जानते हैं कि हमारी body है जो दोस्तों लगबग जो बाहरी physical body होती है उर्म मिटी से मिलकर बनी होती है आपकी जो skin होती है यानि कि आपकी body के जो उपरी परत होती है तो दोस्तों अगर आप शयाद को मिट्टी के बरıtन में रखते हैं तो इसके पोशक दत्व यानि की नूटरेंटस एक्टिव हो जाते हैं अगर आप डेली सुबा खाली पेट इसका सेवन करते हैं उसके बारे में बताऊंगा तो दोस्तों आप देख सकते हैं लगबग आपको एक चमच के आसपास आप देख सकते हैं मैंने वन स्पून ये इसके बीच में डाल दिया है आपको अच्छे से मिक्स कर लेना है दोस्तों ये इसके बीच में डाल के दोस्तों आप एक चमच से जादा अगर लेना चाहते हैं एक बात का ख्याल रखें कि अगर आपको डाइबिटीस की समस्वाय seu तो दोस्तों आपको ये वाला नुसका बिलकुल आवाइड करना है सिरफ दोस्तों ये डाइबिटीस की रोगियों के यानि कि मदू मेर के रोगियों को ये नुसका नहीं लेना है बाकि सब इसका इस्तमाल कर सकते हैं चले जानते हैं कि कौन-कौन सी भेंकर बिमारियों को ये जड़ से खत्म करता है दोस्तों अगर आपके चहरे पे ग्लो नहीं रहती है ओज तेज नहीं रहता है, नूर नहीं रहता है दोस्तों आपने Korean glassy glow के बारे में सुनाओगा, आपने Korean Logan को देखाओगा, Girls को देखाओगा, कितना चमकीला glass शीशे जैसा उनका चहरा चमक रहा होता है, दोस्तों अगर आप उस तरह की glow बाना चाहते हैं अपने चहरे पे, अगर आप काले पन को दूर करना चाहते हैं, तो ब सिटी की problem रहते हैं, दोस्तों ये क्या करता है, कि आपके metabolism को काफी fast कर देता है, उसके कारण क्या होता है, दोस्तों आपकी calorie जल्दी burn होती है, उसके कारण आपका मोटापा बहुत ही तेजी से गड़ता है, तो सुबह उटके हलके गुनगोने पानी के बीच में आपको एक इसके अलावा दोस्तों ये cholesterol की समस्या को भी ठीक करने में बहुत ही जबर्दस बहतरीन तरीके से मदद करता है, दोस्तों bad cholesterol आपकी body में नहीं होने देता है, इसके अलावा थायरोइट patients के लिए भी बहुत अच्छा होता है, माताओं बहनों में अगर मासिक दर्म की समस्य पेन बहुत जाद होता है दोस्तों उनके लिए बहुत ही अच्छा माना जाता है हलके गुन-गुने पानी में शहद को मिला कर सेवन करना दोस्तों इसके अलावा पुर्षों के लिए तो इतना भैतरीन इतना भयंकर इतना कारगर होता है कि आप सोच नहीं सकते